अगर हम वाइट लाइट को एक प्रिज्म से पार करें तो ये अलग-अलग कलर्स के लाइट में स्प्लिट कर जाता है। इसे लाइट का डिस्पर्शन कहा जाता है। अगर पीछे के स्क्रीन को हम ध्यान से देखें तो हमें बहुत सारे कलर्स यहाँ पर दिखते हैं। ये फेमसली विबग्योर नाम से जाना जाता है। यहाँ पर हमें वायलेट कलर दिखता है, indigo, blue, green, yellow, orange, red, इस तरह के कलर्स दिखते हैं। यहाँ पर ये जो अलग-अलग कलर्स है ये सारे electromagnetic waves हैं, लेकिन इनमें डिफरेंस क्या है? इनमें डिफरेंस wavelength का है। जितना हम बाईं तरफ से दाहिनी तरफ, इस फिगर के हिसाब से बाईं तरफ से दाहिनी तरफ बढ़ते जाएंगे, उतना wavelength बढ़ते जाता है। मतलब वायलेट से ज़्यादा ब्लू का wavelength होगा, ब्लू से ज़्यादा ग्रीन का, ग्रीन से ज़्यादा येलो का, उससे ज़्यादा ऑरेंज और उससे ज़्यादा रेड का wavelength होगा। लेकिन यहाँ पर जो हमें दिख रहा है सिर्फ इतना ही electromagnetic wave नहीं होता, बल्कि और भी बहुत सारे ऐसे electromagnetic waves हैं जिन्हें हम देख नहीं पाते। जैसे कि रेड से भी अगर आगे हम बढ़ जाएं, मतलब और भी ज़्यादा wavelength वाले electromagnetic wave की बात करें तो उन्हें हम देख नहीं पाते हैं, भले ही वो यहाँ पर एग्जिस्ट करे। तो रेड से ठीक आगे उससे थोड़ा ज़्यादा wavelength वाला जो electromagnetic wave होता है उसे Infrared wave कहा जाता है या Infrared रेडिएशन कहा जाता है। उससे ज़्यादा wavelength होता है Microwave का और उससे ज़्यादा wavelength होता है Radio Waves का। इसी तरह से अगर हम वायलेट से भी आगे बाईं तरफ बढ़ते जाएं तो हमें अलग-अलग तरह के electromagnetic waves मिलता है। जैसे कि वायलेट से ठीक कम wavelength वाला जो electromagnetic wave होता है उसे अल्ट्रावायलेट वेव्स कहा जाता है। उससे भी कम wavelength वाला जो electromagnetic wave होता है उसे एक्स रेज कहा जाता है और उससे भी आगे हमें मिलता है गामा रेज। भले ही इनमें से बहुत सारे रेज जो है जैसे कि एक्स रेज, गामा रेज और अपर बैंड का अल्ट्रावायलेट रेज, मतलब ज़्यादा एनर्जी का अल्ट्रावायलेट रेज, ये हमें अर्थ के सरफेस में सूरज के रोशनी से नहीं मिलता, लेकिन ये एग्जिस्ट करता है। अलग-अलग सोर्सेज से हमें इस तरह के electromagnetic waves मिल सकते हैं। तो यहाँ पर ये सब electromagnetic waves हैं, इनमें सिर्फ डिफरेंस है wavelength का। अब जैसे कि हमें पता है कि electromagnetic wave हो या फिर किसी भी तरह का wave हो, उस wave का जो स्पीड होता है ये बराबर होता है उस wave का wavelength इनटू उसका frequency. और जैसे कि हमें पता है कि electromagnetic wave किसी एक मीडियम में इसका स्पीड जो होता है ये कांस्टेंट होता है। जैसे कि वैक्यूम के लिए electromagnetic wave का जो स्पीड होता है ये होता है three into ten to the power eight metre per second, nearly three into ten to the power eight metre per second.
तो अगर ऐसा हुआ कि किसी भी मीडियम में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का स्पीड कांस्टेंट हुआ तो फिर हम ये कह सकते हैं ज़्यादा wavelength मतलब कम फ्रीक्वेंसी, कम wavelength मतलब ज़्यादा फ्रीक्वेंसी। तो उस लिहाज से देखा जाए तो रेडियो वेव का wavelength ज़्यादा होता है अगर हम गामा रेज के साथ कंपेयर करें तो। इसका मतलब ये भी होगा कि Radio Waves का फ्रीक्वेंसी कम होता है अगर हम गामा रेज के साथ कंपेयर करें तो। यहाँ पर फिगर में देखें, जैसे लेफ्ट साइड से हम राइट साइड में बढ़ते जा रहे हैं तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का wavelength बढ़ते जा रहा है। तो हम कह सकते हैं कि जितना हम लेफ्ट से राइट की तरफ हम बढ़ते जाएंगे उतना फ्रीक्वेंसी, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का फ्रीक्वेंसी वो घटते जाएगा। और हमें ये भी पता है कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का एनर्जी उसके फ्रीक्वेंसी के साथ प्रोपोर्शनल होता है। अगर आप अभी तक ये जानते नहीं हैं तो आगे के चैप्टर्स में वो आप पढ़ेंगे। तो एनर्जी चूंकि फ्रीक्वेंसी के साथ प्रोपोर्शनल होता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, इसका मतलब कि रेडियो वेव का एनर्जी कम होगा अगर हम लेफ्ट साइड के इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन के साथ इसे कंपेयर करें तो। यहाँ पर रेडियो वेव का जो एनर्जी है ये रिलेटिवली कम होगा, उससे थोड़ा ज़्यादा होगा माइक्रोवेव का, उससे थोड़ा ज़्यादा होगा Infrared का, फिर रेड, ऑरेंज, येलो, इस तरह से ये बढ़ते जाएगा, बढ़ते जाएगा और सबसे ज़्यादा एनर्जी होगा गामा रेज का। तो इस हिसाब से जो फ्रीक्वेंसी है या wavelength है, इसके हिसाब से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव को जिस तरह से क्लासीफाई किया जाता है इसी को electromagnetic spectrum कहा जाता है। तो यहाँ आप देखें कि फ्रीक्वेंसी के घटते साथ या फिर wavelength के बढ़ते साथ हमें अलग-अलग इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव दिख रहा है, जिसे हम अलग-अलग नाम देते हैं। पर यह पूरी तरह से सही नहीं है कि हम जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का क्लासिफिकेशन करते हैं और क्लासिफिकेशन में हम जिसे electromagnetic spectrum कहते हैं, वो क्लासिफिकेशन एंटायरली फ्रीक्वेंसी और wavelength पे डिपेंडेंट है। जैसे कि अगर आप इस फिगर में ध्यान दें तो इस फिगर में हमें अलग-अलग तरह के इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का रेंज दिख रहा है। इस तरफ है फ्रीक्वेंसी, नीचे से ऊपर जाए तो फ्रीक्वेंसी बढ़ते जा रहा है, और इस तरफ है wavelength, नीचे से ऊपर जाए तो wavelength घटते जा रहा है। बात बराबर है। नीचे से ऊपर चढ़ते जाएं तो देखिए अलग-अलग electromagnetic waves हमें दिख रहा है। यहाँ पर इनके बीच कोई शार्प डिस्टिंक्शन नहीं है या शार्प डिवीजन नहीं है। जैसे कि यहाँ पर आप देखें, ये जो रेंज है यहाँ पर हमें अल्ट्रावायलेट और एक्स रेज दोनों दिख रहा है। इस रेंज में अगर आप देखें तो हमें गामा रेज और एक्स रेज दोनों दिख रहा है। इसका मतलब electromagnetic spectrum बनाते समय electromagnetic waves का जो क्लासिफिकेशन है या जो डिस्टिंक्शन है वो हम पूरी तरह से फ्रीक्वेंसी या wavelength के हिसाब से नहीं करते, बल्कि कुछ और फैक्टर्स भी होता है। रफली ये क्लासिफिकेशन जो होता है ये वेव किस तरीके से प्रोड्यूस्ड हो रहा है, बन कैसे रहा है या फिर कैसे detected हो रहा है, इस पर भी डिपेंड करता है।
अब यहाँ पर देखें अलग-अलग तरीके से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव प्रोड्यूस हो सकता है, जैसे कि चार्ज का Accelerated मोशन या फिर कहें चार्ज के ऑसिलेशन से बन सकता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। कुछ स्पेशल डिवाइसेस जैसे कि क्लिस्ट्रॉन, मैग्नेट्रॉन, Gunn डायोड, इनसे भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव प्रोड्यूस हो सकता है। हॉट बॉडीज से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव प्रोड्यूस होता है। इलेक्ट्रॉन अगर हायर energy level से लोअर energy level में मूव करे, इससे भी ये वेव प्रोड्यूस होता है। अगर हम हाई एनर्जी इलेक्ट्रॉन को किसी मेटल में बम्बार्ड करें तो इससे भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव प्रोड्यूस होता है। Nuclear reaction से भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव प्रोड्यूस्ड होता है। अब यहाँ पर देखिए, ये जो है ये एक ऑल्टरनेटिंग वोल्टेज सोर्स है। यहाँ पर एक रेजिस्टेंस है और मान लें ये सर्किट को इंडिकेट कर रहा है और ये छोटे-छोटे स्फीयर्स जो है electrons को इंडिकेट कर रहा है। एसी वोल्टेज के साथ हम अगर इस तरह का सर्किट जोड़ दें तो हमें पता है कि ऑसिलेटिंग करंट जनरेटेड हो रहा है। यहाँ पर ये जो ऑसिलेट कर रहा चार्जेस, ये ऑल्टरनेटिंग करंट को इंडिकेट कर रहा है। अब ऑसिलेटिंग करंट से यहाँ पर जो मैग्नेटिक फील्ड बनेगा इसके आसपास, वो ऑसिलेटिंग नेचर का बनता है। वो ऑसिलेटिंग मैग्नेटिक फील्ड फिर आगे चल के ऑसिलेटिंग इलेक्ट्रिक फील्ड क्रिएट करता है, जो आगे चल के ऑसिलेटिंग मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट करता है। इस तरह से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जनरेटेड होता है। यहाँ पर हमें एक मैग्नेट्रॉन दिख रहा है। मैग्नेट्रॉन Microwave ओवन के अंदर होता है। ये माइक्रोवेव जनरेट करता है। यहाँ पर ये जो रॉड आपको दिख रहा है ये नेगेटिवली चार्ज्ड रॉड होता है, मतलब ये होता है कैथोड और यहाँ पर ये होता है एनोड। तो ये जो प्लेट है इस प्लेट में पॉजिटिव चार्ज रहता है, या फिर कहें ये प्लेट पॉजिटिवली चार्ज्ड होता है। यहाँ से electrons बाहर निकलता है और बाहर निकल के अंदर आके यहाँ पर ये सर्कुलेट करता है इस तरह से, और सर्कुलेट करके इस पॉजिटिवली चार्ज्ड ये जो प्लेट है या ये जो स्ट्रक्चर है उसमें जाके समा जाता है। ऐसा ये सर्कुलर मोशन इसलिए दिखाता है क्योंकि यहाँ पर नीचे से ऊपर की तरफ मैग्नेटिक फील्ड रहता है और इस मैग्नेटिक फील्ड में इस चार्ज्ड बॉडी का इस तरह का रोटेशन हमें दिखता है, और रोटेशन का मतलब होता है एक्सीलरेशन। और जब चार्ज्ड बॉडी एक्सीलरेटेड हो तो ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जनरेट करता है। इस तरह का जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जनरेटेड होता है ये Microwaves जनरेटेड होता है, और वही Microwaves यहाँ पर इसके अंदर Microwave ओवन के अंदर जनरेटेड होता है। जो खाना होता है उस खाने के अंदर जो पानी का molecules होता है वो molecules इस वेव को अब्जॉर्ब कर लेता है, इसके एनर्जी को अब्जॉर्ब कर लेता है और ये वाइब्रेट करने लगता है। ज़्यादा वाइब्रेशन मतलब ज़्यादा एनर्जी, और ज़्यादा एनर्जी का मतलब होता है ज़्यादा टेम्परेचर। तो इस तरह से खाना गर्म होता है Microwave ओवन के अंदर।
किसी दिन इस पे हम लोग डिटेल्स में बात करेंगे कि Microwave oven एग्जैक्टली कैसे काम करता है, मैग्नेट्रॉन एग्जैक्टली कैसे काम करता है, वो किसी और वीडियो में जाकर हम लोग करेंगे। अब देखिए गर्म बॉडीज़, हॉट बॉडीज़ और molecules, ये भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जनरेट करता है। यहाँ पर हम, हम एक एरे ऑफ molecules को कंसीडर कर रहे हैं या एरे ऑफ एटम्स को कंसीडर कर रहे हैं। जितना ये गर्म होते जाता है उतना ये ऑसिलेट करता है, और ये जितना ऑसिलेट करता है उतना ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जनरेट करता है। इसके पीछे अलग-अलग रीजंस हैं। अगर मान ले ये एक मेटालिक बॉडी हुआ तो मेटालिक बॉडी में हमें पता है कि ये जो एटम्स होता है क्रिस्टल में वो इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है, फ्री इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है वो, और फ्री इलेक्ट्रॉन डोनेट करके खुद वो पॉजिटिवली चार्ज्ड बन जाता है। तो यहाँ पर ये जो आयन्स है जो कि पॉजिटिव आयन बन जाता है, इन आयन्स के इस तरह के ऑसिलेशन के कारण, ऑसिलेशन मतलब एक्सेलरेशन, इस तरह के ऑसिलेशन के कारण यहाँ पर चूंकि ये चार्ज्ड बॉडी है तो यहाँ पर इस तरह का इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जनरेटेड होता है। नॉर्मली इस तरह का जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जनरेटेड होता है वो Infrared वेव जनरेटेड होता है। अब इलेक्ट्रॉन किसी भी एटम में अगर ये हायर energy level से लोअर energy level में आए तो इस दौरान जो एनर्जी का डिफरेंस होता है वो एनर्जी ये लूज करता है in the form of electromagnetic wave. अगर इसका प्रॉपर एक्सप्लेनेशन देखें तो आगे के चैप्टर में हम जाके पढ़ेंगे कि फोटॉन के फॉर्म में, पैकेट ऑफ एनर्जी के फॉर्म में ये एनर्जी को रिलीज करता है, और उसी फोटॉन को एक अलग नज़रिए से देखा जाए तो उसी को हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव कहते हैं। बहुत बहुत सारे फोटॉन्स अगर एक साथ मूव करें या एक साथ एग्जिस्ट करें तो हमें लगता है वो वेव है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है। तो इस प्रोसेस में भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जनरेटेड होता है। इस प्रोसेस में नॉर्मली हमें, हमें विजिबल रेंज जो हमें दिखता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, विजिबल रेंज के इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स मिलता है और अल्ट्रावायलेट रेज भी मिलता है। अब एक और तरीका है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जनरेट करने का, खासकर इस तरह के प्रोसेस से एक्सरे प्रोड्यूस होता है। जब हाई एनर्जी इलेक्ट्रॉन को किसी मेटालिक बॉडी के साथ कोलाइड करवाया जाए, यहाँ पर देखिए एक फिलामेंट है, हॉट फिलामेंट, जिससे कि इलेक्ट्रॉन रिलीज होता है। ये इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रिक फील्ड में, हाई इलेक्ट्रिक फील्ड में, हाई वोल्टेज से हाई इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस किया जाता है। उस हाई इलेक्ट्रिक फील्ड में ये एक्सिलरेटेड होता है और जाके ये किसी मेटल से जाके टकराता है। टकराने के दौरान ये डिसिलरेटेड होता है। उस दौरान जो एनर्जी ये लूज करता है वही एनर्जी फोटॉन्स के फॉर्म में ये रिलीज करता है और वो फोटॉन एक्सरे रेंज में होता है। तो हम कह सकते हैं यहाँ से जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जनरेटेड होता है वो एक्सरेज होता है। Nuclear reaction से भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव प्रोड्यूस होता है।
जैसे कि यहाँ पर एक न्यूक्लियस है, बड़ा सा न्यूक्लियस है, उसे एक न्यूट्रॉन के साथ, यहाँ पर न्यूट्रॉन आपको दिख रहा है, एक न्यूट्रॉन के साथ कोलाइड करवाया जाता है। इस कलीजन से होता क्या है कि ये टूट जाता है, टूट के दो हिस्सों में टूट जाता है। यहाँ पर देखिए एक हिस्सा और ये दूसरा हिस्सा। जब ये टूटता है तो इस दौरान बहुत सारा एनर्जी ये लूज़ करता है। जो एनर्जी ये लूज़ करता है वही ये फोटॉन के तौर पे, खासकर गामा रेज के तौर पे ये इसे रिलीज़ करता है। तो ऐसे बहुत सारे अलग-अलग तरीके हैं जिनसे कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव प्रोड्यूस्ड होता है। अब देखिए अलग-अलग इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का यूजेस क्या-क्या है। जैसे कि Radio Waves, ये नॉर्मली किसी भी conducting wires में अगर चार्ज का ऑसिलेशन या एक्सीलरेशन हो, हम कह सकते हैं कि अगर कहीं ऑल्टरनेटिंग करंट हो, तो इस तरह से Radio Waves जनरेटेड होता है। नॉर्मली Radio Waves रेडियो और टेलीविज़न कम्युनिकेशन सिस्टम में यूज़ होता है। हमारा जो डी टू एच होता है, डी टू एच का जो डेस्क होता है, जो छत पे हम लोग लगाते हैं, वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, खासकर रेडियो वेव वो एब्जॉर्ब करता है या डिटेक्ट करता है और उसी से सेट टॉप बॉक्स जो है इंफॉर्मेशन को एक्सट्रैक्ट करता है और जिसे वो वीडियो के तौर पे वो स्क्रीन में वो प्रोजेक्ट करता है। इससे आगे आता है, इससे थोड़ा हाई एनर्जी होता है माइक्रोवेव का। जैसे कि हम बात कर रहे थे, ये कुछ special devices जैसे कि क्लिस्ट्रॉन, मैग्नेट्रॉन, Gunn डायोड, इनसे प्रोड्यूस्ड होता है। इन्हें Radar systems में यूज़ किया जाता है। जो electromagnetic wave radar system accept करता है या डिटेक्ट करता है और इंफॉर्मेशन एक्सट्रैक्ट करता है और ये पता करता है कि कहाँ पर एरोप्लेन है या कहाँ पर कौन सा बॉडी आसमान में उड़ रहा है। ये जो डिटेक्शन होता है Radar systems में, ये माइक्रोवेव को डिटेक्ट करके इस तरह का डिटेक्शन होता है। और हमें पता है कि माइक्रोवेव्स Microwave ovens में यूज़ होता है। इससे थोड़ा ज़्यादा एनर्जी वाला होता है Infrared, जो कि Hot bodies और molecules से जनरेटेड होता है या रेडिएटेड होता है। Infrared का यूज़ TV remote controller में होता है, Wi-fi system में होता है। और साथ ही साथ बहुत इंपॉर्टेंट एक बात यह है कि ये धरती का जो गर्मी है इसे यही मेंटेन करता है। अर्थ में जो दिन में जो लाइट रेज आता है वो विजिबल रेंज का ज़्यादातर लाइट रेज आता है, Infrared रेंज में भी आता है। इसे ये एब्जॉर्ब कर लेता है, अर्थ एब्जॉर्ब कर लेता है, इसका जो सरफेस है ये इसे एब्जॉर्ब कर लेता है और फिर ये लोअर एनर्जी रेंज में, Infrared रेंज में ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव रेडिएट करता है। उसे अर्थ का जो एटमॉस्फेयर है उस एटमॉस्फेयर में जो कार्बन डाइऑक्साइड और जो पानी का molecules है वो उसे एब्जॉर्ब कर लेता है। मतलब उस एनर्जी को वो एब्जॉर्ब करके ये हाई एनर्जी स्टेट में या हाई ऑसिलेशन स्टेट में या हाई काइनेटिक एनर्जी में चला जाता है, जिससे कि टेम्परेचर इंक्रीज़ करता है उस रीजन का। तो धरती का जो टेम्परेचर है या उसका जो वार्मथ है उसे मेंटेन करने में Infrared का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल है।
विजिबल लाइट नॉर्मली ये जनरेटेड होता है एटम्स में हाई energy level से लो energy level में जब इलेक्ट्रॉन जंप करता है तब। इसका कुछ कुछ इंपॉर्टेंट सोर्सेज हैं, जैसे कि सूरज विजिबल लाइट का एक इंपॉर्टेंट सोर्स है, हमें पता है। और अलग-अलग तरह के लैम्प्स जैसे कि जो इनकैंडेसेंट लैम्प्स होते हैं जिसे कि हम इलेक्ट्रिक बल्ब कहते हैं, और साथ ही साथ कैंडल वगैरह से जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जनरेटेड होता है या रेडिएटेड होता है वो विजिबल लाइट रेडिएटेड होता है। इसे थोड़ा ज़्यादा एनर्जी रेंज में आता है अल्ट्रावायलेट रेज या अल्ट्रावायलेट रेडिएशन। जब electrons किसी एटम में इलेक्ट्रॉन जब हायर energy level से लोअर energy level में, खासकर बहुत अंदर वाले शेल में जंप करके जाता है, जिससे कि एनर्जी डिफरेंस बहुत ज़्यादा होने के कारण बहुत ज़्यादा एनर्जी का जो फोटॉन है ये रिलीज़ करता है, तो ये विजिबल रेंज का विजिबल रेंज का फोटॉन रिलीज़ ना करके अल्ट्रावायलेट रेंज का फोटॉन ये रिलीज़ करता है। अल्ट्रावायलेट का कुछ कॉमन सोर्स है जैसे कि सूरज, सूरज से अल्ट्रावायलेट रेज आता है। फॉर्चुनेटली हमारे धरती के एटमॉस्फेयर में एक ओजोन लेयर होता है। ये ओजोन लेयर इस अल्ट्रावायलेट रेज को अब्जॉर्ब कर लेता है। वैसे ये अल्ट्रावायलेट रे जो है हायर एनर्जी में होने के कारण हमारे लिए बड़ा हार्मफुल होता है, ये हमारे सेल्स को डैमेज कर देता है। फॉर्चुनेटली ओजोन लेयर इसे एब्जॉर्ब कर लेता है और धरती के सरफेस तक डेडली अल्ट्रावायलेट रेज जो है वो रेज नहीं पहुंच पाता है। वेल्डिंग आर्क से भी अल्ट्रावायलेट रेज प्रोड्यूस्ड होता है। UV lamp, mercury vapour lamp, ये सब भी अलग-अलग सोर्सेज हैं अल्ट्रावायलेट रेज का। इसका एक इंपॉर्टेंट यूज है लेजिक आई सर्जरी जो होता है उसमें अल्ट्रावायलेट रेज का यूज होता है। इसे थोड़ा ज़्यादा एनर्जी रेंज में आता है एक्स रेज। एक्सरे को प्रोड्यूस करने का एक बड़ा ही कॉमन तरीका है कि अगर हम हाई एनर्जी इलेक्ट्रॉन को एक मेटल सरफेस में बम्बार्ड कर दे तो। एक्सरेज का एक इंपॉर्टेंट यूज है एक्सरे फोटोग्राफी, जिसे कि रेडियोग्राफी भी कहा जाता है। इस तरह के फोटोग्राफी में बॉडी के अंदर के पार्ट्स को देखा जाता है, जैसे कि हड्डी में कहाँ पर क्रैक है, कहाँ पर डैमेज हुआ है, ये सब देखने के लिए जो फोटोग्राफी सिस्टम यूज़ किया जाता है उसे एक्सरे फोटोग्राफी या रेडियोग्राफी कहा जाता है। कैंसर के ट्रीटमेंट में भी एक्सरेज को यूज़ किया जाता है। इससे ज़्यादा energy level में होता है गामा रेज, ये nuclear reaction से प्रोड्यूस्ड होता है और कैंसर सेल को डिस्ट्रॉय करने में इन गामा रेज को यूज़ किया जाता है। तो ये था electromagnetic spectrum. अब अगले चैप्टर में हमें पढ़ना है ray optics and optical instruments. इस चैप्टर के सारे वीडियोस इस चैनल पे अवेलेबल है, तो पहले वीडियो का लिंक आपको यहाँ पर स्क्रीन पे मिल जाएगा। इस चैप्टर के यानी कि electromagnetic waves चैप्टर के सारे वीडियोस का जो प्लेलिस्ट है उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहें, गुड बाय।